सोलन के बाईपास स्थित सपरून में आज सुबह सेंट्रल बैंक के सामने एक ट्रक ने सड़क किनारे खड़ी गाड़ी को टक्कर मार दी। वह ट्रक चालक ट्रक को मौके से लेकर फरार हो गया। यह सारी घटना CCTV कैमरे में कैद हो गई है, जिसके बाद अब गाड़ी मालिक ईशान कोहली ने पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज करवाई है। ईशान कोहली ने बताया कि वह देर रात्रि अंबाला से अपने घर पहुँचे थे, वह सड़क किनारे गाड़ी खड़ी की थी, जिसे एक ट्रक जो कि बाईपास की तरफ से आया वह टक्कर मार गया। ट्रक चालक की लापरवाही से उनकी गाड़ी को काफ़ी नुकसान हुआ है। उन्होंने पुलिस से तुरंत कार्रवाई कर आरोपी ट्रक चालक को पकड़ने की मांग की है।